सभी किसान भाइयों को नमस्कार, स्वागत है आपके YouTube channel kisan parivar में। किसान भाइयों, आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। किसान भाइयों, जैसे कि पिछली वीडियो में हमने आपसे डिस्कशन किया था कि हम बहुत जल्द एक नया टॉपिक लेके आएंगे, जिसको लेके बहुत सारे सवाल हमारे पास आ रहे थे हमारे किसान भाइयों के। और जब आप इस फार्मिंग को स्टार्ट करते हैं या फिर आपने कुछ टाइम पहले स्टार्ट किया है, तो ये सभी के उसमें एक फेस आता है, यानी कि एक ऐसा दौर आता है इस फार्मिंग में कि आप प्लांटेशन कर देते हैं और प्लांटेशन करने के बाद आपके प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो नहीं करते हैं। प्लांट अच्छा ग्रो नहीं करेगा तो आपका कॉन्फिडेंस भी डाउन होगा और जिस उत्साह के साथ आप इसकी खेती कर रहे हैं कहीं ना कहीं उसमें भी कमी आएगी। तो किसान भाइयों, आज हम इस टॉपिक को कवर करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है। आप वीडियो को पूरा देखें लास्ट तक, वीडियो को लाइक करें और जो भी किसान भाई चैनल को फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। तो किसान भाइयों, हम हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, अगर किसी किसान भाई को सनबर्न का इशू हो या प्लांट पीले पड़ रहे हैं या इससे रिलेटेड कुछ भी इश्यूज हैं, तो आप हमारी पिछली वीडियो जाके पूरा देख सकते हैं, उस पर इसके बारे में हमने जानकारी सारी दी हुई है। उसके लिए क्या यूज़ करना चाहिए, कैसे यूज़ करना चाहिए, कब यूज़ करना चाहिए, वो सारी जानकारी दी। किसान भाइयों, अभी हमारे प्लांट में सनबर्न है, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कशन किया था, और सनबर्न का ट्रीटमेंट हमने अब बिल्कुल रेगुलर कर दिया स्टार्ट, और उसके रिजल्ट हमें आने वाले एक से दो वीक में प्रॉपर दिखने लगेंगे। और हम कुछ और भी चीज़ें इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, वो भी हम आगे आपसे डिस्कशन करेंगे आने वाले वीडियोज़ में। आज का जो हमारा विषय है वो पूरा ग्रोथ को लेके है। और कई किसान भाइयों के प्लांट में इशू आता है कि बील क्रॉस नहीं किया है, अगर किसी ने बील क्रॉस कर लिया तो आगे उसकी ग्रोथ नहीं हो रही है। तो आज हम इन्हीं सभी विषयों को कवर करेंगे। किसान भाइयों, जैसे कि आपको पता है, ये हमारी सी वैरायटी है और जिसको हमने लास्ट से लास्ट दिसंबर में लगाया था, और ये इसकी ग्रोथ है। कैनोपी हमारी बहुत अच्छे से तैयार हो रही है। अभी मार्च एंड का समय है और धूप टेम्परेचर सडनली हाई हो गया है, 35 से 40 तक का टेम्परेचर है, और ये वैसे 40-45 डिग्री तक आराम से सर्वाइव कर जाता है, पर जब वेदर चेंज होता है उस समय बहुत ज़्यादा पीलापन एकदम से आता है, क्योंकि मौसम का चेंज होता है। तो इस वजह से आपको हमारे प्लांट्स येलो दिख रहे हैं। अब हम ग्रोथ की बात करते हैं। किसान भाइयों, ग्रोथ के लिए आपको प्लांट को हेल्दी रखना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ आपको पूरा टाइम मैनेजमेंट आपका होना चाहिए, यानी कि आपको टाइम टाइम पे सारी दवाइयाँ देना चाहिए, आपको वाटरिंग टाइम से करना चाहिए, खरपतवार टाइम पे निकालना चाहिए, और आपके पौधे को कोई भी रोग ना आए इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है।
आपका प्लांट अगर स्ट्रेस में है, रोग रहित है, रोग अगर उसमें है तो आपको ग्रोथ नहीं दिखेगी, ये फैक्ट है। तो आपको इन सब चीज़ों से आपके प्लांट को बचाना है। इसके बाद आते हैं टॉनिक्स। हमारे प्लांट को माइक्रोन्यूट्रिएंट्स प्रॉपर चाहिए होते हैं। माइक्रोन्यूट्रिएंट आप दोगे उसके रिजल्ट्स आपको डेफिनेटली दिखेंगे। आप हमारे पौधों में देख पा रहे हैं हर एक डाल पे, हर एक सूट्स पे न्यू ब्रांचेस आ रही है। ये न्यू ब्रांचेस दो से ढाई महीने में, तीन महीने में हेल्दी हो जाएंगी, अच्छी हो जाएंगी और आने वाले फ्रूटिंग सीज़न में कहीं ना कहीं इन पे भी हमें बडिंग दिखेगी। अगर इस टाइम नहीं आती है तो नेक्स्ट टाइम डेफिनेटली दिखेगी। यानी कि आपको आपके प्लांट पे बहुत अच्छी कैनोपी अगर चाहिए तो उसके लिए न्यू ब्रांचेस आना चाहिए। न्यू ब्रांचेस के साथ साथ आपको इसकी प्रूनिंग टाइम से करना चाहिए। प्रूनिंग एक अलग टॉपिक है, इसको हम आगे की आने वाले एक से दो वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं कि जो जो न्यू ब्रांचेस आपको दिख रहे हैं वो कौन से आपको रखना चाहिए और कौन से नहीं रखना चाहिए। अभी हम न्यू ब्रांचेस पे आते हैं और हमने जो यूज़ किया है टॉनिक हम उस पे आते हैं। देखिए किसान भाइयों, हमारा जो रेगुलर वर्किंग है वो ये है कि हम एवरी वीक वीक में एक बार वाटरिंग करते हैं। ओवर वाटरिंग से भी प्रॉब्लम होती है तो वाटरिंग जो है वो टाइम टेबल से कीजिए। इसके अलावा हम जेब्रेलिक एसिड देते हैं, जो कि आप उपलो यानी कि ये कंडे होते हैं एक से दो साल पुराने, तीन साल पुराने मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है, उनसे आप बना सकते हैं। ह्यूमिक एसिड देते हैं। इसके अलावा ह्यूमिक एसिड ट्वेल्व परसेंट और बायोबीटा का एक प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं। हम सभी किसान भाइयों को यही सजेशन देते हैं कि आप प्रोडक्ट यूज़ करो, क्योंकि इसके रिजल्ट्स हमें बहुत अच्छे हैं। अभी आप देख पा रहे हैं कि इतना टेम्परेचर है, मार्च एंड है, प्लांट में सनबर्न का प्रॉब्लम है, फिर भी प्लांट्स आगे ग्रोथ कर रहा है और बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है। ये जो कैनो आपको न्यू ब्रांचेस दिख रही हैं, ये दो से तीन वीक में इतनी दिखने लगेगी, आपको इतनी मेच्योर दिखने लगेगी कि आपका कैनोपी ऑटोमेटिकली भरा हुआ दिखेगा। तो ये इसके बेनिफिट्स हैं। तो आपको न्यू ब्रांचेस अगर आपके प्लांट पे लानी है तो उसकी केयर करना ज़रूरी है। आपको ह्यूमिक एसिड ट्वेल्व परसेंट देना है। आप अगर आपने इसे नहीं दिया है या आप इसको गैप ज़्यादा दे रहे हैं तो स्टार्टिंग में हर वीक में इसका यूज़ करिए। यानी कि आप ये समझ लीजिए किसान भाइयों कि आपको पानी के साथ कुछ ना कुछ आपके प्लांट को देना है। हम हमारे जो किसान भाइयों को शेड्यूल बताते हैं वो ये बताते हैं कि आप एक वीक ह्यूमिक एसिड, और बायोबीटा प्रोवाइड कराइए। पंद्रह लीटर के पंप में पचास पचास एम एल दोनों लीजिए और आपके प्लांट की ब्रांच में इसको स्प्रे कीजिए। अगर आपने इससे पहले इसको यूज़ नहीं किया है तो फर्स्ट टाइम आप इसकी जो जड़ें हैं उनमें ड्रिप के माध्यम से या वाटर कैन के माध्यम से आपकी जड़ों तक ह्यूमिक एसिड दे सकते हैं। ह्यूमिक एसिड आपके प्लांट को बढ़ाता है, ग्रोथ देता है, प्लांट की हाइट भी बढ़ती है, न्यू ब्रांचेज आती है। बायोबीटा का भी यही काम है, जिबरेलिक एसिड भी आपके प्लांट के लिए ग्रो करती है, आपकी जड़ें स्ट्रांग होती है। इसके बाद एक वीक आपने ये कर लिया, नेक्स्ट वीक आप Trichoderma सोडोमोनास यूज़ करिए, फिर उसका अगला वीक जो रहेगा उसमें आप Green mirecal यूज़ करिए। इनको आप रेगुलर यूज़ करते रहिए। इनको आप रेगुलर यूज़ करते रहोगे तो हर वाटरिंग के साथ कुछ ना कुछ प्लांट को भी मिलेगा और आपका प्लांट एक अच्छी ग्रो कर पाएगा। किसान भाइयों, जिन किसान भाइयों के प्लांट बील के ऊपर नहीं आए हैं, यानी कि अभी बील से नीचे ही हैं, आप उनमें जो भी सिर्फ सिंगल या डबल आप ब्रांच लेके ऊपर जाएं, बील के ऊपर जाने के बाद कट कर दें या फिर उसे आप छोड़ दें, उसमें से न्यू ब्रांचेज आए, उनको आपको रखना है। आपके प्लांट की अच्छे से आप केयर कीजिए, वाटरिंग टाइम टाइम पे दीजिए। आपको हम पिक्चर के माध्यम से बताएंगे कि आपको ह्यूमिक एसिड कौन सा देना है और बायोबीटा कौन सा देना है। ये सारे प्रोडक्ट ऑनलाइन अवेलेबल हैं, आप वहां से ले सकते हैं। फिर भी किसी किसान भाइयों को किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है, समस्या आती है या प्रोडक्ट नहीं मिलते हैं, आप हमें हमारे WhatsApp नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, WhatsApp पे हमारे साथ जुड़ सकते हैं। किसान भाइयों, रही बात ब्रांचेस की, हम अगली वीडियो में इसका डिस्कशन करेंगे कि कौन सी ब्रांचेस आपको रखनी है और कौन सी ब्रांचेस आपको हटानी है। जितनी अच्छी कैनोपी बनाएंगे उतने ही अच्छे रिजल्ट्स आपको फ्रूटिंग सीजन में आपके फार्म पर मिलेंगे। जो फालतू की ब्रांचेस होती हैं उन्हें बिल्कुल भी देर ना करते हुए आप हटाएं। इससे आपके प्लांट के जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो डिवाइड होते हैं। जहां प्लांट को इन चीज़ों को देना होता है, जो एक्स्ट्रा ब्रांचेस हैं वो अगर माइक्रो न्यूट्रिएंट लेंगी तो बेस्ट ही होना है, क्योंकि उन्हें आपको आगे जाके कट करना पड़ेगा। उसके ऊपर भी हमने एक वीडियो बना रखी है और आने वाले टाइम में हम ब्रांचेस कटिंग का भी एक वीडियो बनाएंगे कि आपको किन एक्स्ट्रा शूट्स को हटा देना है। किसान भाइयों, आज का विषय हम यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में बहुत जल्द। सभी किसान भाइयों को नमस्कार। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जो भी किसान भाई चैनल पे फर्स्ट टाइम है, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।